जय श्री कृष्ण दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हरिवंश पुराण के 25वें दिन का अध्याय प्रारंभ कर रहे हैं। आज हरिवंश पुराण का ये अंतिम अध्याय है। आज हम हरिवंश पुराण का संपूर्ण महात्म्य का वर्णन करेंगे, जिसके सुनने से पूरी हरिवंश पुराण का फल मिलता है। हमने 25 दिन में हरिवंश पुराण को सूक्ष्म रूप में वर्णन किया है। वैसे इसकी व्याख्या की जाए तो कई महीने लग जाते हैं, तीन-तीन महीने में पूर्ण होती है, किंतु इसको शीघ्र समापन करना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि स्त्री को कई चीज़ों का सामना, परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसे मासिक धर्म। तो इसीलिए इसे मासिक धर्म से पूर्व ही पूर्ण करना जरूरी माना गया है। अगर जिस भी स्त्री को पहले मासिक धर्म आ जाता है तो उसे दो-दो अध्याय एक दिन में सुनकर पूर्ण कर लेना चाहिए, तभी उसका फल मिलता है। इसीलिए हमने 25वें दिन में इसका समापन कर रहे हैं। अगर आज की कथा का आप श्रवण करते हैं तो आपको संपूर्ण हरिवंश का फल प्राप्त होता है। कथा प्रारंभ करने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को सुन रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी के बटन को भी दबाएं, जिससे मेरे आने वाली नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। बोलो हरिवंश पुराण की जय। राजा जन्मेजय ने वैशंपायन जी से युग एवं मनवंतर के विषय में जानने की अभिलाषा प्रकट की। वैशंपायन जी वर्णन करते हुए बोले, हे राजन, सतयुग चार हजार वर्षों का होता है, सौ वर्षों की उसकी संध्या एवं संध्यांश होते हैं। त्रेतायुग तीन हजार वर्ष का होता है, इसकी संध्या छह सौ वर्ष की होती है। द्वापर दो हजार वर्षों का होता है, उसकी संध्या इसकी दुगनी यानी चार हजार वर्ष होती है। कलयुग सबसे बुरा युग है। कलयुग में संध्या सहित बारह सौ वर्ष का होता है। इस समय अधर्म के चार पैर होते हैं, धर्म का मात्र एक पैर टिका रहता है। इस युग में मनुष्य वास्तव में धार्मिक न होकर पाखंडी होता है। सच्चे साधु एवं सत्यवादी पुरुष दुर्लभ हो जाते हैं। आस्तिक एवं ब्रह्मवादी पुरुष का अभाव हो जाता है। मनुष्य अपने अहंकार में चूर होकर बंधु बांधवों की एवं सामाजिक मर्यादा को भूल जाता है। ब्राह्मणों को शूद्र की भांति और शूद्र ब्राह्मणों की भांति कर्म करते हैं। सभी वर्ण के लोग अपने वर्णों में स्थिर न रहकर वर्ण संकर हो जाता है। पराई स्त्री के साथ अथवा अगम्य नारी के साथ संभोग करने में संकोच नहीं करता। इस प्रकार बारह हजार वर्ष का एक महायुग होता है और इस प्रकार के इकहत्तर चौकड़ी युगों का मनवंतर होता है।
राजा जन्मेजय ने पूछा वैशंपायन जी जी से कि हे भगवान, कि भगवान विष्णु की माया क्या होती है? तब वैशंपायन जी कहते हैं, भगवान की माया को नर्तकी कहा गया है कि हम सब भगवान के नर्तकी में फंसे हुए हैं, यानी भगवान हमें कठपुतली की तरह जिस प्रकार हमें नचाते हैं, हम वैसे ही नृत्य करते हैं। उन्हीं के उन्हीं के इशारों पर हम चलते हैं और कर्म करते हैं। भगवान जन्मेजय ने कहा कि भगवान, हम भगवान की माया से कैसे बच सकते हैं? तब वैशंपायन जी कहते हैं कि जब हम उसके विपरीत चलते हैं तभी हम इससे बच सकते हैं। तब जन्मेजय ने पूछा कि प्रभु, कि हम उनसे विपरीत कैसे चल सकते हैं? नर्तकी का उल्टा होता है कीर्तन, सत्संग, यानी भगवान की भक्ति करके, कीर्तन करके, उसका स्मरण करके हम उनकी माया से बच सकते हैं। एक बार भगवान की माया का खेल ऋषि मार्कंडे ने देखा था। उन्होंने भगवान की माया को देखा था, उसी का वर्णन करते हैं। एक बार मार्कंडेय ऋषि भगवान शिव के ध्यान में लीन थे। वे भगवान के इतने बड़े भक्त थे कि उनके हृदय में भगवान शिव की छवि प्रकट हो गई और भगवान शिव ने उन्हें साक्षात दर्शन देकर उसे अपना पुत्र बना लिया और चिरंजीवी होने का वरदान दिया, क्योंकि मार्कंडेय ऋषि की केवल बारह वर्ष की आयु थी, परंतु महामृत्युंजय का मंत्र का जाप करके उन्होंने अपने यमराज पर विजयी पाई और चिरंजीवी होने का वरदान पाया भगवान शंकर से। वे भगवान शंकर के इतने बड़े भक्त थे कि भगवान शंकर ने और माता पार्वती ने उन्हें अपना पुत्र बना लिया था। एक दिन मार्कंडेय ऋषि एक नदी के किनारे बैठे भगवान के ध्यान में लीन थे और उनके हृदय से भगवान शंकर की छवि लुप्त हो गई और उनका ध्यान भंग हो गया, जिस पर भगवान शंकर की कृपा होती है वह श्री हरि को प्राप्त कर लेता है और जो श्री हरि को भजता है वो सदाशिव को प्राप्त कर लेता है। भक्तजनों, जो दोनों को विपरीत मानता है, क्योंकि भगवान शंकर और श्री हरि एक ही हैं, इसीलिए भगवान ने उस छवि को हटाकर भगवान श्री हरि में दर्शन दिए। उनके सामने साक्षात श्री हरि ने चक्र पदम धारी करके उनको ऊपर कृपा करी और अपने साक्षात रूप का दर्शन दिए। तब मार्कंडेय ऋषि ने कहा, प्रभु, मैं आपकी माया को जानना चाहता हूँ। तब श्री हरि ने उन्हें कहा कि तुम्हें मेरी माया के दर्शन अवश्य होंगे। एक बार जब मार्कंडेय ऋषि मार्कंडेय ऋषि अपने आश्रम में बैठे हुए थे, अचानक आंधी तूफान हाथी के सूंड के समान वर्षा होने लगी। सब तत्र सृष्टि का उत्पन्न करता एवं संहार सा होने लगा। यह सब देख मार्कंडेय ऋषि घबरा गए कि अचानक ये क्या हो गया, अभी तो प्रलय काल भी नहीं आया और इतनी आंधी तूफान, चारों तरफ जल ही जल, संपूर्ण सृष्टि में सिर्फ जल ही जल दिखाई दे रहा था। दसों दिशाओं में जल, समुद्र, नक्षत्र, सब जगह जल ही जल दिख रहा था। तब वह इससे बचने के उपाय ही सोच रहे थे कि तभी उन्होंने देखा ये भयंकर वर्षा में एक पत्ते पर एक छोटा सा शिशु बालक, इतना अद्भुत बालक जो उन्होंने कभी आज तक नहीं देखा था, वह बालक अपना अंगूठा चूस रहा है। वो जैसे तैसे पानी से बसते हुए पत्ते के सहारे उस बालक तक पहुँचे और उसे देखने लगे कि इतनी भयंकर वर्षा में ये बालक कैसे बचा हुआ है। तब जैसे ही उस बालक ने श्वास ली तो मार्कंडेय ऋषि उनके पेट में चले गए और वहाँ क्या देखते हैं कि सूर्य, चंद्र, चारों ग्रह, नक्षत्र सब उनके उदर में हैं, क्षीर सागर सब। कई समय तक वे वहाँ भटकते रहे। तब जैसे ही उस बालक ने श्वास बाहर निकाली तो मार्कंडेय ऋषि देखते हैं अपने ही आश्रम में है और सब तब शांत हो चुका है। तब वे समझ गए कि ये सब भगवान की माया ही थी। भगवान ने उसे वरदान दिया था कि तुम्हें मेरी माया अवश्य दिखेगी, तो भगवान ने उसे अपनी माया दिखाई। तब श्री हरि बोले, हे मार्कंडेय, मैं ही नारायण हूँ, मैं ही सृष्टि करता हूँ, समस्त सृष्टि का उत्पन्न करता भी मैं ही हूँ और संहार करता भी मैं ही हूँ। इस प्रकार भगवान नारायण ने उसे ज्ञान दिया और कहा कि इस प्रकार हे मार्कंडेय, तुम किसी प्रकार का भय न करके मेरे उदर में ही आनंद पूर्वक रमण करो, क्योंकि जो कुछ भी तुम देखते हो, सुनते हो और अनुभव करते हो, वह सभी मेरे द्वारा ही उत्पन्न है। इस अखिल ब्रह्मांड की सृष्टि मैंने ही की है तथा आगे भी मैं ही करने वाला हूँ, अर्थात यह संपूर्ण जगत मेरा ही रूप है, इसे मैं ही धारण करता हूँ। श्रीमन नारायण की इस तरह प्रकार की वाणी को सुनकर मार्कंडेय जी ने पुनः उनके उदर में प्रविष्ट होकर हंस योग की साधना में लीन हो गए। भक्तजनों, हरिवंश पुराण का श्रवण फल सुनाते हैं। राजा जन्मेजय ने वैशंपायन जी से हरिवंश पुराण सुनने से प्राप्त होने वाले फल को जानने की अभिलाषा प्रकट की। तब वैशंपायन जी बोले, हे राजन, जिस प्रकार सूर्योदय होते हैं होते ही बर्फ गल जाती है, ठीक उसी प्रकार हरिवंश पुराण सुनने वाले मनुष्य के दैहिक, वाचिक और मानसिक सभी प्रकार के पाप नष्ट हो जाते हैं। जो फल अठा अठारह पुराण सुनने से मिलता है, वह मात्र अकेले हरिवंश पुराण सुनने से ही प्राप्त हो जाता है। जो मनुष्य श्रद्धा एवं भक्ति पूर्वक हरिवंश पुराण को पूरा, आधा या चौथाई भी सुन लेता है, वह निश्चय ही विष्णु लोक को प्राप्त होता है। परंतु हे राजन, यह निश्चय है कि कलयुग में पूरे जम्बू द्वीप में हरिवंश पुराण को श्रद्धा व भक्ति से सुनने वाला एक भी व्यक्ति मिलना कठिन है। वैशंपायन जी ने पुनः कहा, हे राजन, पुत्र की कामना करने वाली स्त्रियों को हरिवंश पुराण की कथा अवश्य सुननी चाहिए तथा ऐसे भी अन्य मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए हरिवंश पुराण का सुनना सुनना चाहिए। हरिवंश पुराण कथा पूर्ण होने पर कथावाचक को तीन सोने की मुद्राएं अथवा शक्ति दक्षिणा रूप में देना चाहिए। फिर एक वस्त्र से ढकी हुई सोने से मणि मणि हुई सींग वाली बछड़े से युक्त कपिला गौ दान अवश्य करनी चाहिए। सर्व आभूषण देना चाहिए। यदि भूमि भी दान कर सकते हैं तो अति उत्तम है, क्योंकि भूमि दान से बड़ा कोई अन्य दान नहीं। निसंतान दंपति को पुत्र, निर्धन को प्रचुर धन अथवा अश्वमेध यज्ञ फल कर यज्ञ करने का फल हरिवंश पुराण सुनने वालों को मिलता है तथा सभी प्रकार के पापों से मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, इस प्रकार हरिवंश पुराण का समापन है। आप जब हरिवंश पुराण का संपूर्ण सुन ले तो अपने इच्छा अनुसार ब्राह्मण को दान दक्षिणा संकल्प करके अवश्य दें, तभी उसका फल मिलता है। इस प्रकार हरिवंश पुराण का आज समापन होता है। बोलो हरिवंश पुराण की जय।